हेई वासब गाइज शुब बहुत सिधार आते हैं यह वाचें पिक्शल स्पार्क स्टूडियो तो वेल्कम टाने वालों कि मुझे नीचे एक जन्न पूझा था कि सर्वाट इस इस वीडियो के नमें बताने बात वह डिटेल के अंदर कि वाट इस मल्टी पास रेंडरिंग तो विडाओ फ़र वेस्टेंग टाइम लेस्ट के स्टाटेड कि अभी तक इस इंट्रेस्टिंग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नीचे जो लाल बटन इसे पड़ाओ से ठोको जो करना करो और जो बेल आइक उसको दबाओ ताक कि जैसे में वीडियो अप्लोड और नोटिफिक्रिक्स मिल जाया आपको तुरंत सब्सक्राइब करता हूं अगर कोई भी आप एक इमेज देखते हो अपनी फोटो खीचते हो या फिर रेंडर करते हो उसके बहुत साइट्रिब्यूट्स होते हैं तो पहले मैं उस एट्रिब्यूट्स को बताते हूं क्योंकि उन्हीं से रेटेड़ है मल्टिपास रेंडर उस्कों यह साने करता है और जीए चीज़ें सब्सक्राइब कर लिए using जो अलग चीजे दीने जैसे अबएसिती एक योई सी कर लिए जसे इनुग अब उसके समय मकलोत से कर लियद नहीं है दिर्यक्ली सिदे एक image sequence में render क्यों नहीं करते हैं या फिर किसी दूसरे फाइल प्रमेंट क्यों नहीं करते हैं reason यह है कि हम लोग जब भी कोई CT software में render करते हैं तो क्या तो पर्फेट calculative चीजें render होती हैं तो कभी-कभी अच्छी नहीं भी होती है उनको थोड़ा बहुत और enhance करना पड़ता है तो को में और flexibility होने के लिए हम लोग क्या करते हैं उसको multipass rendering कर लेते हैं ताकि जब कॉम पार्टिस हो उसके पास ज्यादा flexibility हो यानि कि उसको लग रहा कि shadows कम हैं तो shadows बढ़ा भी सकता है कि particularly shadows चैनल में जाएगा और shadows को कम बेसी कर देगा shadow color change करना हो कर सकता है लगया कि highlights ज्यादा है तो highlights को कम बेसी कर सकता है तो कौम पार्टिस का पूरी flexibility रहती है और पूरी image को change कर सकता है जैसे वह चाहे जिस तरीके से वह चाहे इसलिए flexibility के लिए ही की जाती है तो यही ता मल्टी पास rendering और किसी ने मुझे पूझा था क्या होता है अगर आपको भी ऐसे कुछ topics है जो आपको नहीं पता है और आप चाहते कि वेसे क्लिकी के अंदर में include करूँ तो नीचे सो इस वीडियो के लिए इतना ही आप चेक लिए मिने भी फिर से मुलाकात था कि सो सी नेक्स वीडियो पेश